नमस्कार दोस्तों, श्रावण मास महादेव और माता पार्वती का आशीर्वाद प्राप्त करने वाला महीना होता है। इस महीने में आने वाले व्रत और त्यौहार पड़ते हैं, जो आमतौर पर लोग सावन के महीने में सोमवार का व्रत रखकर महादेव को प्रसन्न करते हैं, वहीं मंगलवार का व्रत रखकर पार्वती माता को प्रसन्न किया जाता है। लेकिन आपको बता दें कि सावन में जितना महत्व सोमवार का होता है, उतना ही महत्व मंगलवार के दिन का होता है। सावन के मंगलवार का व्रत मंगला गौरी के व्रत के नाम से जाना जाता है और इसमें माँ गौरी की आराधना की जाती है। जिन लोगों के वैवाहिक जीवन में समस्या चल रही है, संतान सुख की कमी है, उन्हें सावन के महीने में माता मंगला गौरी का व्रत जरूर करना चाहिए और कुछ खास उपाय करने चाहिए। माता गौरी की विधिवत पूजा करके उनसे अपनी समस्याओं की मुक्ति के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। मान्यता है कि सावन का महीना महादेव और माता पार्वती दोनों का अति प्रिय महीना होता है, इसलिए इस माह में जो भी पूरी श्रद्धा से उनकी आराधना करते हैं, माता पार्वती और भोलेनाथ उन पर जरूर प्रसन्न होते हैं और उनकी मनोकामना पूर्ण होती है। कितनी भी बाधा आए, कितनी भी मुश्किलें आए, सारी समाप्त हो जाती हैं। जिन कन्याओं का विवाह ना हो रहा हो और जिनके वैवाहिक जीवन में सुख ना हो, जिनकी संतान ना हो, ऐसी स्त्रियों को यह व्रत जरूर से जरूर करना चाहिए। इस व्रत की महिमा का उल्लेख भविष्य पुराण में भी किया गया है और कुछ खास उपाय बताए गए हैं। जिन लोगों को मांगलिक दोष लगे हुए हैं, मंगल है, उन्हें भी कुछ ऐसे उपाय बताएंगे जो आपके रुकावटों को दूर करेंगे। आइए जानते हैं कुछ उपाय। सावन के मंगलवार के दिन, किसी भी मंगलवार के दिन सावन होना चाहिए, उसमें आप व्रत रखें, विधि पूर्वक भगवान शिव और माता लक्ष्मी की पूजा करें। करते टाइम, पूजा करते टाइम एक लाल कपड़े में दो मुट्ठी मसूर की दाल बांधकर किसी भी भिखारी के लिए रख दें और किसी भी भिखारी को यह दान दे दें। इस दान के करने से आपके सारे मंगल दोष दूर हो जाएंगे और मंगल का प्रभाव भी कम हो जाएगा। कुंवारे बच्चे यानी लड़का हो या लड़की, जिन्हें मंगल दोष है या फिर विवाह में बाधा आ रही है, विवाह नहीं हो पा रहा है, उन्हें सावन मास के मंगलवार के दिन श्रीमद् भागवत गीता के अठारहवें अध्याय का पाठ जरूर करना चाहिए। इससे आपके विवाह में आने वाली समस्याएं दूर होंगी। मंगला गौरी व्रत के दिन ओम गौरी शंकराय नमः का अधिक से अधिक संख्या में जाप करना चाहिए। इस मंत्र का जाप पूरे सावन में भी करना चाहिए।
मांगलिक दोष को दूर करने के लिए, अशुभ प्रभाव से बचने के लिए मंगला गौरी व्रत के दिन मंगल का रत्न मूंगा धारण करना चाहिए। गेहूं, मसूर की दाल, तांबा, सोना, लाल फूल, लाल वस्त्र, लाल चंदन, केसर, कस्तूरी, लाल बैल, भूमि आदि का दान करना चाहिए। पानी में लाल चंदन या थोड़ा सा कुमकुम पाउडर मिलाकर स्नान करना चाहिए। मंगला गौरी यंत्र की स्थापना कर अपने घर में रोज इसकी पूजा करनी चाहिए। सावन के प्रत्येक मंगलवार को मंगला गौरी व्रत जरूर करना चाहिए। इस दिन देवी पार्वती को प्रसन्न करने के लिए आप अपने घर में मंगला गौरी की मिट्टी से मूर्ति बनाएं और साथ में शिव भगवान की भी शिवलिंग बनाएं, उनकी दोनों की पूजा करें। इससे आपके सारे दोष भी दूर हो जाएंगे, आपके घर में सुख शांति व समृद्धि आएगी। जिन्हें कोई दुख भी नहीं है वे भी इस व्रत को कर सकते हैं। आप मंगला गौरी व्रत अवश्य करें। अगर आप लोग को इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बगल में बेल आइकन दिख रहा होगा उसे भी प्रेस करके ऑल पर क्लिक कीजिएगा ताकि हम जब भी कोई नया वीडियो डालें आप तक सबसे पहले पहुंचे। आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक संख्या में लोगों को इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि वे भी जानकारी प्राप्त कर सकें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, जय माता दी।